पूर्वे सिंग भूम कोवाली थाने में बीति गुरुवार को ट्रैक्टर की चपेट में आ जाने से आठ परश ये बच्चे के मरती हो गए जिसको लेकर मृतक के परजनों ने दोश्यों पर कारवाई की मांग को लेकर कोवाली थाने में एक मामला दर्श करवाया था मही 24 खंटे बी जाने के बाज शुकरवार को शफ के साथ ग्रामडों ने मौावजी की मांग को लेकर कोवाली थाना गेट के बाहर धरना दिया मौके पर स्थानी अवधायक संजीव सरदार उपस्तत होकर मृतक बच्चे की सजनों से मिलकर दुख की घड़ी में सांत्वना दी उन्होंने थाना प्रभारी धनजे पास्वान को निर्देश दिये कि जल से जल दोश्यों पर कारवाई करें ताकि न्याय मिल सके थाना प्रभारी धनजे कुमार पास्वान ने परजनों एवं ग्रामडों को कहा कि ठेकेदार समी चाल लोगों के उपर नाम जदे फाई यार की जल से जल गिरफतार कर कड़ी कारवाई की जाएगी जिसके पश्यात इसके आधार पर थाना प्रभारी ने कई लोगों को देही की आधार पर हिरासत में लेकर कड़ी पूच ताच कर रही है वहीं 6 गंटे धरने के उपरांत ग्रामडों को थाना प्रभारी धनजे पास्वान ने आश्वाशन दिया कि चार दिनों के अंदर ट्रैक्टर की बरामदगी के साथ-साथ दोश्यों पर भी कारवाई की जाएगी जिसकी परशात मामला शांत हुआ और शफो परिवार वालों ने अंतिम संसकार करने के लिए लेगे धरने में जिला परशद सूरज मंडल उपेंदर नाथ सरदार मनूद सरदार दीवी कुमारी मुमिच ग्रामरदान विधान मंडल ग्रामियर शीतल मंडल सुमन म मंडल राहूल मंडल आदियुपस्तित रही जमशीत पर से भीजीत सीन के रपोर्ट मतलब लाक का दिया है पराटम हम लोग उसको लेके जिये सदर हस्पितल सदर हस्पितल में डाक्तर ने में दिशीत का दिया है तो उसके नावन चलाने वाला को भी गिरपतर हुआ है या ठेकदार को कुछ करवाई हुआ है जो भी किसी के उपर कुछ कारवाई नहीं हुआ है, जो जहां कारियों चाल रहा है, उलास लेकर आए हैं Ehuk, जब तक नहीं हम लोग का यह मिलेगा तब तक हम लोग का लुए हम लोग के लिए हम इसलिए राते हैं जब तो हम लोग का बाहन या तो सब के उपर करवाई होने चाहिए तो हम लोग लास लेचे जाएंगे इसको हम लोग आपना विदी विधान से काम करेंगे